नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ पयोधी शशि। सात बज चुके हैं और आपको इस वक्त की पांच बड़ी खबरें जान लेनी चाहिए। तो पहली बड़ी खबर यह है कि भूटान में नई जमीन पर चीन ने दावा किया है, यानी अतिक्रमण का चरित्र भूटान पर भी चीन का देखने को मिला। दूसरी बड़ी खबर यह है, भारत चीन के बीच आज कोर कमांडर स्तर की बातचीत होनी है। दस बजे से बातचीत शुरू होगी। बड़ी कवरेज है, zee news पर आप हर एक अपडेट देख पाएंगे। प्रधानमंत्री मोदी का आज राष्ट्र के नाम संदेश भी है। चार बजे प्रधानमंत्री शाम को देश को संबोधित करने वाले हैं। भारत ने लगाया उनसठ चाइनीज ऐप पर प्रतिबंध और ये प्रहार सीधा चाइना पर भारत की तरफ से। हिंद महासागर में नौसेना की निगरानी बढ़ती जा रही है लगातार। इससे पहले भी हमने आपको बताया था कैसे हिंद महासागर को लेकर चौकसी बढ़ती जा रही है और अब निगरानी वहां पर भारत की तरफ से बढ़ा दी गई है। तो ये सात बजे की पांच बड़ी खबरें जिन पर आगे हर एक अपडेट आप तक हम पहुंचाएंगे। तो अब आपको बताते हैं पहली खबर और इसका मतलब क्या है। खबर यह है कि TikTok सहित उनसठ चाइनीज ऐप को प्रतिबंध कर दिया गया है, उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। TikTok सहित उनसठ चाइनीज ऐप पर सरकार ने प्रतिबंध लगाया है, जिसका सीधा मतलब है चीन के आर्थिक अतिक्रमण पर डिजिटल एयर स्ट्राइक भारत की तरफ से। ये बहुत बड़ा कदम, बहुत बड़ी शुरुआत और इसका मतलब यह है, लगातार आपके सामने है zee news पर, चीन के आर्थिक अतिक्रमण पर डिजिटल एयर स्ट्राइक है भारत की। आपको याद होगा पाकिस्तान पर पहले सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक और ये अब डिजिटल एयर स्ट्राइक चीन पर भारत की तरफ से की गई है। तो ये खबर अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, जिसकी हर एक डिटेल हम आप तक पहुंचा रहे हैं। भारत चीन विवाद की सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबर यह है कि भारत ने चीन पर डिजिटल एयर स्ट्राइक कर दी है। जी हां, भारत ने चीन के करीब उनसठ मोबाइल फोन एप्लीकेशंस को बैन करने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चीन पर डिजिटल एयर स्ट्राइक कर उसके आर्थिक अतिक्रमण की कमर तोड़कर रख दी है। पूरे देश में चाइनीज सामान का बहिष्कार हो रहा है। ये बड़ी खबर तीन तस्वीरों के साथ आप समझिए। हमने आपको बताया इसके मतलब क्या होंगे, क्योंकि अब डिजिटल एयर स्ट्राइक अगर भारत की तरफ से चीन पर की गई है तो इसका आर्थिक असर भी होगा। आप इसको ऐसे समझिए, क्योंकि लगातार भारत की तरफ से कहा गया कि चीन की आर्थिक घेराबंदी कर कर उसे मात दी जा सकती है। तो पीएम मोदी का प्रहार, और आज आप देखेंगे कि हमने तस्वीरें वो साझा की जब बाजार में भी बहिष्कार किया जा रहा है। लगातार zee news आप तक पहुंचा रहा है और ये zee news की ही मुहिम थी जिसमें हमने कहा था कि अब चीन के सामान को बाय बाय करने का वक्त आ गया है, यानी हिंदी चीनी बाय बाय और डिजिटल एयर स्ट्राइक से इसकी शुरुआत देश में हो चुकी है। तो लद्दाख में नियंत्रण रेखा पर जारी भारी तनाव को दूर करने के लिए भारत और चीन की सेनाओं के बीच आज लेफ्टिनेंट जनरल स्तर की एक और कोर बातचीत होगी और इस बातचीत में ठीक पहले भारत ने ऐतिहासिक कदम उठाते हुए TikTok, यूसी ब्राउजर और कई ऐसे ऐप हैं जिन पर प्रतिबंध लगा दिया है।
आपने सुधीर चौधरी जी ये सवाल उठाया है तो मैं बड़ी बुलंदी से बता रहा हूं ऐसे प्लेटफॉर्म को कि भारत के बाजार का भी ध्यान रखें।
पहले सीमा के मोर्चे पर चीन को करारा जवाब और अब आर्थिक मोर्चे पर चीन को तगड़ी चोट। भारत ने बंद किए चीन के उनसठ मोबाइल ऐप्स। लद्दाख में सीमा विवाद के बाद भारत और चीन के रिश्ते बिगड़े हैं। उसके बाद चीन के खिलाफ भारत ने सबसे बड़ी कार्रवाई की है। भारत ने चीन के उनसठ मोबाइल फोन्स एप्लीकेशंस को बैन कर दिया है। भारत सरकार ने चीन के जिन ऐप्स पर बैन लगाया है उसमें TikTok, Cam Scanner, SHAREit, Helo, Vigo video, U C browser, Club Factory, Mi video call, Xiaomi, Viva video, WeChat और यूसी न्यूज जैसे मशहूर ऐप्स शामिल हैं। इन ऐप्स के ब्लॉक होने का मतलब है कि अब भारतीय यूजर्स इन ऐप्स का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। भारत ने चीन सहित पूरी दुनिया को स्पष्ट संदेश दे दिया है कि अगर कोई देश भारत की तरफ आंख उठाकर भी देखेगा तो उसे दुनिया के इस सबसे बड़े बाजार का हिस्सा नहीं बनने दिया जाएगा।
भारत मित्रता निभाना जानता है तो आंख में आंख डालकर देखना और उचित जवाब देना भी जानता है।
चीन के उनसठ मोबाइल ऐप्स पर पाबंदी लगाने का मकसद सिर्फ चीन की हिमाकत का जवाब देना नहीं है, इसके पीछे एक बड़ी वजह भी है। भारत सरकार के सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के आधिकारिक बयान के मुताबिक उसे काफी शिकायतें मिली थी जिनमें कहा गया था कि इन ऐप्स का दुरुपयोग हो रहा है। ये ऐप्स यूजर्स के डेटा को चुराकर उन्हें भारत के बाहर स्थित सर्वर को अवैध तरीके से भेजते हैं। चीन के ये तमाम ऐप्स भारत की सुरक्षा और अखंडता के लिए खतरा बन चुके थे। ये कदम करोड़ों भारतीय मोबाइल और इंटरनेट यूजर्स के हितों की रक्षा करेगा। केंद्रीय संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी ट्वीट कर कहा, भारत की सुरक्षा, रक्षा, संप्रभुता और अखंडता के लिए और भारत के लोगों के डेटा और गोपनीयता की रक्षा के लिए सरकार ने उनसठ मोबाइल ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया है। जय हिंद। गलवान में शहीद हुए भारत के सैनिकों को सच्ची श्रद्धांजलि भी यही है कि हम अब जीवन के हर क्षेत्र में हिंदी चीनी बाय बाय कहना शुरू कर दें।
हमारा हर प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए जिससे सीमाओं की रक्षा के लिए देश की ताकत बढ़े, देश और अधिक सक्षम बने, देश आत्मनिर्भर बने। यही हमारे शहीदों को सच्ची श्रद्धांजलि भी होगी।
चीन के ये ऐप्स भारत के लोगों के दिमाग को चीन का वैचारिक उपनिवेश बना रहे थे, इसलिए भारत ने चीन की इस सॉफ्ट पावर पर एक अभूतपूर्व डिजिटल एयर स्ट्राइक की है। भारत में TikTok स्टार्स भी ऐप्स को बैन करने का स्वागत कर रहे हैं।
ये सब चीजों को जड़ से निकालना बहुत जरूरी था और ये हमारे गवर्नमेंट के हाथ में था, तो हमारे गवर्नमेंट ने इसको बैन करके बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है and I totally stand by it.
अब युद्ध जीतने के लिए परमाणु बम या मिसाइलों की जरूरत नहीं है, बल्कि आर्थिक प्रतिबंध के जरिए भी किसी भी देश को घुटने टेकने पर मजबूर किया जा सकता है।
Hello, we're twins. We're twins. Yes, sir.
Bureau report, Zee Media.
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.